अगर आपको भी नसों का ब्लॉकेज है, नसों में बहुत ज़्यादा ब्लॉकेज रहता है, आपके हार्ट से रिलेटेड प्रॉब्लम्स हैं, आपको गैस एसिडिटी बहुत ज़्यादा बनता है, लिवर बहुत ज़्यादा वीक है, डाइजेस्टिव सिस्टम बहुत ज़्यादा वीक है, हाथ पैरों में सुन्नपन रहता है, आपको बहुत ज़्यादा स्किन की प्रॉब्लम्स है, आपके बाल झड़ रहे हैं, आपको बहुत ज़्यादा बदन में दर्द रहता है, पूरे शरीर में आपको दर्द रहता है, ब्लड शुगर की आपको प्रॉब्लम है, आपका ब्लड शुगर लेवल हाई आता है, एच बी ए वन सी आपने कराया वो भी आपका बढ़ा हुआ आता है, आपको कोलेस्ट्रॉल बहुत ज़्यादा है, आपके कई सारी ऐसे प्रॉब्लम्स हैं जो लंबे समय से आपको परेशान कर रही है, तो आज की इस वीडियो में आपको एक ऐसा नुस्खा बताने वाला हूँ जिसकी मदद से आप अपनी इन सभी प्रॉब्लम्स को ठीक कर सकते हैं और बिना किसी मेडिसिन के ठीक कर सकते हैं। इस वीडियो में एक ऐसा हर्ब्स आपको बताऊंगा जिसकी मदद से ये सभी प्रॉब्लम्स आपकी जड़ से ठीक हो सकती हैं। अगर आप इसे अच्छे से फॉलो कर लें तो ये सभी समस्याएं ठीक हो जाएंगे। सो फ्रेंड्स, चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को बिना किसी देरी के। लेकिन शुरू करने से पहले फ्रेंड्स, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि इस तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियोज आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी। सबसे पहली चीज दोस्तों, अगर किसी को हार्ट की प्रॉब्लम्स रहती है, यानी कि उनका हार्ट बहुत ज़्यादा वीक है, उनको लगता है हार्ट से रिलेटेड मुझे कोई प्रॉब्लम हो सकती है, ऐसे लोगों के लिए दालचीनी एक ऐसा हर्ब है जिसकी मदद से आपके शरीर के अंदर दबी हुई नसें खुल जाएंगी। रेस्पिरेटरी से रिलेटेड प्रॉब्लम, बार बार जुकाम, खांसी, एलर्जी जैसी प्रॉब्लम होती है, डाइजेस्टिव सिस्टम से रिलेटेड प्रॉब्लम जिनको बहुत ज़्यादा बार बार एसिडिटी, गैस होता है, लिवर उनका वीक है, लिवर से रिलेटेड उनकी प्रॉब्लम्स हैं, वो ठीक हो जाएंगी। ऐसे लोग जिनको बदन में दर्द होता है, हाथ पैर सुन्न हो जाते हैं, ऐसे सभी लोगों के लिए दालचीनी बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव होता है। सो, थोड़ा सा इसे डिटेल में हम समझ लेते हैं दालचीनी कैसे आपको उपयोग करना चाहिए, दालचीनी कितने दिनों तक आपको उपयोग करना चाहिए, दालचीनी कैसे आपको उपयोग करनी चाहिए, ये सभी जानकारियां इस वीडियो में मैं आप सभी के साथ में शेयर करूंगा। वन बाय वन जान लेते हैं कि दालचीनी के कितने सारे बेनिफिट होते हैं। सबसे पहला बेनिफिट दोस्तों, जिनको भी कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ रहता है, यानी कि ऐसे लोग जिनका हाई कोलेस्ट्रॉल रहता है और वो कोलेस्ट्रॉल को कम करना चाहते हैं, कोलेस्ट्रॉल से बहुत ज़्यादा परेशान हैं, उनको हार्ट में ब्लॉकेज होने का डर है, उनकी दबी हुई नसें उनको लग रहा है कि खुलेंगी नहीं, तो ऐसे सभी लोगों के लिए दालचीनी बहुत ही इफेक्टिव उपाय आज इस वीडियो में आपको बताऊंगा। यानी कि अगर नसें दबी हुई हैं, उनको ब्लॉकेज की प्रॉब्लम हो रही है या ब्लॉकेज हो सकता है, ऐसे सभी लोगों के लिए दालचीनी बहुत ही इफेक्टिव उपाय इस वीडियो में आपको बताऊंगा। दूसरा दोस्तों, जिनको स्किन से रिलेटेड प्रॉब्लम होती है, जिनको बार-बार स्किन में खुजली होती है, जिनको बार-बार बहुत ज़्यादा फंगल इन्फेक्शन की प्रॉब्लम है, रिंग वॉर्म की प्रॉब्लम है, बहुत ज़्यादा त्वचा से संबंधित प्रॉब्लम्स जिनको होती हैं, उनके लिए भी दालचीनी बहुत ही इफेक्टिव उपाय इस वीडियो में मैं आपको शेयर करने वाला हूं। ऐसे लोग जिनको बहुत ज़्यादा हाथ पैर शून्य होते हैं, जिनको थोड़ा बहुत सोने पर ही उनके हाथ सो जाते हैं, उनके पैर सो जाते हैं, उनको लगता है कि हमारे हाथ पैरों में बहुत ज़्यादा सुन्नपन आ रहा है, चींटियां चुभो रही हैं, सुइयां जैसी सेंसेशन उनको अगर आ रही हैं, तो ऐसे लोगों के लिए भी दालचीनी बहुत इफेक्टिव माना जाता है। ऐसे लोग जिनको शरीर में दर्द रहता है, जिनको सिर में दर्द रहता है, बदन में दर्द रहता है, हड्डियों की प्रॉब्लम्स जिनको रहती है, ऐसे लोगों के लिए भी दालचीनी बहुत ही इफेक्टिव माना जाता है। ऐसे लोग जिनको शुगर की प्रॉब्लम है, जिनका ब्लड शुगर हाई आ रहा है, जिनको ब्लड शुगर कम करना है, मेंटेन करके रखना है, ऐसे लोगों के लिए भी दालचीनी बहुत ही इफेक्टिव उपाय है। ऐसे लोग जिनका एच बी ए वन सी बढ़ा हुआ है और एच बी ए वन सी बहुत ज़्यादा, अ, लंबे समय से उनका कंटिन्यूसली पॉजिटिव आ रहा है, बढ़ा हुआ आ रहा है, ऐसे लोगों के लिए भी दालचीनी रामबाण उपाय काम करता है। ब-, बहुत ही इफेक्टिव तरीका है जिसकी मदद से आप डायबिटीज़, ब्लड शुगर और कोलेस्ट्रॉल को कम कर सकते हैं। ऐसे मरीज जिनको हार्ट से रिलेटेड प्रॉब्लम्स है, जिनको बहुत ज़्यादा वीकनेस लगती है, थोड़ा बहुत चलने फिरने पर उनकी हाफनी फूल जाती है, हाफनी आ जाती है, सांस फूल जाती है, उनको खून की कमी है, शरीर के अंदर बहुत ज़्यादा वीकनेस रहती है और हार्ट से रिलेटेड बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती हैं और उनको लगता है कि उनके हार्ट में कोई बड़ी प्रॉब्लम तो नहीं है, फियर रहता है, डर रहता है, ऐसे लोगों के लिए भी दालचीनी बहुत ही इफेक्टिव उपाय होता है। ऐसे लोग जिनको लिवर बहुत ज़्यादा कमज़ोर है, फैट डिपॉजिट हो गया है लिवर के चारों तरफ, जिसे हम फैटी लिवर के नाम से जानते हैं, लिवर के फंक्शंस कमज़ोर हो गए हैं, लिवर अच्छे से फंक्शंस नहीं कर पा रहा है, ऐसे लोगों के लिए भी दालचीनी बहुत ही इफेक्टिव माना जाता है। ऐसे लोग जिनको डाइजेस्टिव बहुत ज़्यादा वीक हो गया है, जिनका खाना सही से नहीं पचता है, जिनको कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम होती है, जिनको बहुत ज़्यादा कब्ज रहती है, बहुत ज़्यादा एसिडिटी होती है, पेट फूलता है, जिनको बहुत ज़्यादा ऐसी प्रॉब्लम्स रहती हैं जो डाइजेस्टिव की वजह से परेशान रहते हैं, कभी दस्त लग जाते हैं, कभी, अ, कॉन्स्टिपेशन कब्ज हो जाता है, कभी पेट फूल जाता है, कभी पेट में दर्द होता है, कभी खट्टी डकारें आना स्टार्ट हो जाती हैं, कभी एसिडिटी बनना स्टार्ट हो जाती है, छाती में जलन होना स्टार्ट हो जाती है, छाती में दर्द होना स्टार्ट हो जाता है गैस एसिडिटी की वजह से। ऐसे लोगों के लिए भी दालचीनी बहुत ही इफेक्टिव तरीका होता है और इन सभी समस्याओं को ठीक करने में दालचीनी का बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है। ऐसे सभी लोग जिनको रेस्पिरेटरी से रिलेटेड प्रॉब्लम्स है, यानी कि जिनको बार-बार जुकाम खांसी हो जाता है, जिनको बार-बार एलर्जी जैसी प्रॉब्लम्स होती हैं, आंखों से पानी आना स्टार्ट हो जाता है, छींकें आना स्टार्ट हो जाती हैं, बलगम बहुत ज़्यादा बनता है, जिनके लंग्स कमज़ोर हैं, ऐसे लोगों के लिए भी दालचीनी बहुत ही इफेक्टिव और बहुत ही अच्छा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। सो, अब हम जान लेते हैं दालचीनी के कई सारे फायदे हमने इस वीडियो में समझे, लेकिन अब हम मैं आपको बताता हूं किस तरीके से आपको दालचीनी का उपयोग करना चाहिए। दालचीनी का उपयोग ज़्यादा अगर आप करेंगे तो प्रॉब्लम हो सकती है, जैसे हार्ट में बहुत ज़्यादा धड़कन बढ़ सकती है, हार्ट की धड़कन बढ़ जाएगी, बेचैनी बढ़ जाएगी, आपको पसीना आना स्टार्ट हो जाएगा। ऐसी प्रॉब्लम्स भी कई बार मरीज को हो जाती हैं अगर आप इसका ज़्यादा सेवन करेंगे। तो सही मात्रा में आपको कितना सेवन करना है दालचीनी, आज इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। सबसे पहले आपको आधा कप पानी लेना है। आधा कप पानी को आप हल्का सा गर्म करेंगे और उस गर्म पानी में आप दो चुटकी आप दालचीनी का पाउडर डाल दीजिएगा और इसे सुबह खाली पेट, सुबह सुबह खाली पेट डेली लीजिएगा। आप देखेंगे आपको एक से दो महीने के अंदर बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलना स्टार्ट हो जाएंगे। खाना खाने के कम से कम दो घंटे पहले आपको ये लेना है। आप देखेंगे जितनी भी प्रॉब्लम्स आपको हो रही हैं ये सभी प्रॉब्लम्स धीरे-धीरे ठीक होना स्टार्ट हो जाएंगे। दूसरा तरीका मैं आपको बताऊंगा दूध के साथ में। दूध के साथ में जिनको भी बहुत ज़्यादा कैल्शियम की कमी रहती है, जिनको हड्डियों में बहुत ज़्यादा दर्द होता है, हड्डियों से कटकट की आवाज़ आती है, और ऐसे लोग जिनको कैल्शियम की कमी है उन लोगों के लिए भी ये बहुत ही इफेक्टिव है। ऐसे लोग जिनको कैल्शियम शरीर के अंदर बढ़ाना है उनके लिए भी ये बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है। आपको करना क्या है, एक गिलास आपको दूध लेना है। एक गिलास दूध के अंदर आपको ये आधा चम्मच दालचीनी पाउडर मिला देना है। आधा चम्मच दालचीनी पाउडर जब आप मिलाएंगे तो आप देखेंगे इसका हल्का सा कलर चेंज हो जाएगा और ये कलर जो चेंज हुआ है ये आपको हल्का सा परेशान कर सकता है क्योंकि इसका टेस्ट जो है थोड़ा सा चेंज हो जाता है। तो जब आप इसका टेस्ट के लिए आप इसके अंदर मिश्री डाल सकते हैं और आपने जो पानी के साथ में लिया था उसके साथ आप एक चम्मच शहद मिला सकते हैं, हनी मिला सकते हैं, जिससे कि आपको टेस्ट में कोई गड़बड़ी नहीं लगे। तो आप इसके अंदर हाँ मिश्री डाल सकते हैं, थोड़ा सा मिश्री डाल दीजिएगा जो आपके शरीर के अंदर कैल्शियम की कमी को भी पूरा करेगा और आपके अंदर होने वाली सभी समस्याओं को ठीक करेगा। सो फ्रेंड्स, ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट था। ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। अब मैं आपको बताता हूँ लिवर वाले मरीजों को कैसे लेना है। ऐसे लोग जिनको लिवर से रिलेटेड प्रॉब्लम्स है उन सभी लोगों को ये शहद के साथ में मिलाकर लेना चाहिए। यानी कि शहद में आप दो चुटकी आप दालचीनी पाउडर मिला लीजिएगा और शहद के साथ आप इसे दिन में तीन से चार बार ले सकते हैं, सुबह, दोपहर एंड शाम को ले सकते हैं, जो बहुत अच्छे रिजल्ट्स आपको देंगे। दिन में तीन बार आप इसका उपयोग कीजिएगा, बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। लिवर से रिलेटेड प्रॉब्लम्स भी आपकी ठीक होना स्टार्ट हो जाएंगी। मुझे आशा है ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा और इस वीडियो से आपने वो सभी जानकारी सीखी होंगी जो किसी अदर चैनल से या अदर वीडियो से आपको नहीं मिली है।
अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा, क्योंकि ये घरेलू नुस्खा आपकी कई सारी प्रॉब्लम्स को ठीक कर सकता है। मुझे आशा है आप इस वीडियो को ज़रूर शेयर करेंगे, इस वीडियो को ज़रूर वायरल करेंगे और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएंगे वीडियो आपको कैसा लगा। मैं फिर मिलता हूँ इसी तरह के किसी इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ में। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, खुश रहिए। Thanks for watching, have a nice day, जय हिंद।